हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे channel Swaad+plus में। तो Aaj Ham banaenge gehun ke Aate से बिल्कुल स्पेशल रेसिपी। बहुत ही नया है, बहुत ही यूनिक है, बहुत ही स्पेशल है। ये रेसिपी बहुत ही महंगी बनती है, लेकिन gehun ke Aate से घर के सामान से हम बनाएंगे बहुत ही सस्ते में, बिल्कुल कोई भी खर्चा नहीं होगा, बहुत ही सस्ते में बिल्कुल स्पेशल वाली रेसिपी बनेगी। तो बिना किसी देरी के चलिए फटाफट रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम किसी भी बर्तन में लेंगे गेहूं का आटा। तो मैंने एक बाउल गेहूं का आटा लिया है। अब इसमें डालूंगी दो से तीन चम्मच देसी घी। आप देसी घी की जगह रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, जिसमें कोई भी फ्लेवर ना हो। तो आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं जिसका कोई भी खुशबू अपना ना हो। तो मैंने दो से तीन चम्मच इसमें घी डाल दिया है। घी डाल करके इसको अच्छे से मिला करके इस तरीके से मुट्ठी बनाएंगे। जब आपके मुट्ठी बनने लगे तो समझिए मोहन अच्छे से चढ़ चुका है। अब इसको अच्छे से हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके आटा गूँथेंगे। तो आटे को हमें बिल्कुल टाइट आटा गूँथना है, जैसे हम रोटी के लिए आटा गूँथते हैं उससे थोड़ी सी टाइट होनी चाहिए। तो ये देखिए आटा हमने बिल्कुल तैयार कर लिया है। अब आटे को हम रख देते हैं ढक करके करीब चार से पाँच मिनट रेस्ट के लिए, ताकि आटा अच्छे से सेट हो जाए। अब हम एक प्लेट लेंगे, इसमें डालेंगे एक कटोरी गुड़ का पाउडर। अगर आपके पास गुड़ का पाउडर नहीं है तो आप एक पीस गुड़ लीजिए, उसको कद्दूकस कर लीजिए, आपका एक कटोरी गुड़ तैयार हो जाएगा, यानी गुड़ का पाउडर। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच जिंजर पाउडर, यानी कि सोंठ का पाउडर। इसमें डालेंगे जितना हमने गुड़ लिया था उतना ही कोकोनट पाउडर। तो एक कटोरी हमने गुड़ का पाउडर लिया था तो एक कटोरी हमने कोकोनट पाउडर लिया है। अगर आपके पास कोकोनट पाउडर नहीं है तो आप जो बंधा हुआ नारियल आता है उसको आप कद्दूकस कर लीजिए। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच घी। तो ये देसी घी है, आप इसमें देसी घी ही इस्तेमाल कीजिए। अगर देसी घी नहीं है तो आप स्किप भी कर सकती हैं। अब सारी चीज़ों को हाथों से अच्छे से मिला देना है। अब इसको हम मिला करके थोड़ी देर के लिए साइड पे रखेंगे। फिर हम देखते हैं हमारा आटा तैयार हुआ कि नहीं। तो ये देखिए आटा बिल्कुल रेस्ट कर चुका है, चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। अब आटे को हल्का सा हम मसल लेंगे ताकि आटा जो हमारा बिल्कुल चिकना हो जाए। अब क्या करेंगे, हम इसकी लोइयाँ काटेंगे। तो हमें बड़ी-बड़ी इसकी लोइयाँ काटनी है। जैसे हम रोटी के लिए लोइयाँ बनाते हैं उससे थोड़ी-थोड़ी बड़ी ही लोइयाँ हमें बनाना है। तो सबसे पहले हम जितनी भी लोइयाँ होंगी उनको तोड़ करके रख लेंगे। अब हमें क्या करना है, जो हमारे किचन टाइल्स होते हैं उसको अच्छे से साफ कर लेना है, या तो आप एक काम चकले पे भी कर सकती हैं। अब हम सूखा आटा लेंगे, सूखे आटे को अच्छे से लोई के ऊपर लगा देंगे। अब इसे हमें सिंपली जैसे हम रोटी बेलते हैं ऐसे ही हमें बेल लेना है, एक बड़ी सी रोटी, जितना बड़ा आप इसको बेल सकें। इसीलिए मैंने बोला था कि बिल्कुल बड़ी सी लोई आप बनाइए, ना ही बहुत मोटा रखना है ना ही बहुत पतला रखना है, बस एक मीडियम साइज की रोटी हमें बेल लेना है। अब इस तरीके से कोई भी गिलास या कोई भी कटोरी लेंगे जिससे कि हमारी पूड़ियाँ कट जाएं। तो इस तरीके से जितनी भी पूड़ियाँ एक बार में कटेंगी हम इस तरीके से बेल करके सारी पूड़ियों को काट लेंगे। तो सबसे पहले हमें यही काम करना है और जो बचा हुआ आटा है उसको हम बाद में लोइयाँ बना के इस्तेमाल कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने सारी पूड़ियों को बेल करके रख लिया है। अब लेंगे एक पूड़ी, इसके ऊपर जो हमने गुड़ वाला जो बना करके रखा है पूरन, उसको एक चम्मच हम रखेंगे पूड़ी के ऊपर। अब दूसरा पीस हम पूड़ी का लेंगे तो इसके ऊपर रख करके इस तरीके से फिंगर से हम दबा देंगे चारों तरफ से, ताकि जो बीच का पूरन है वो निकले ना। तो आपको अच्छे से दबा देना है। आप देख सकते हैं मैंने इसको दो तीन बार अच्छे से प्रेस कर दिया है। अब कोई भी इस तरीके से चम्मच या फोक लेंगे, अब क्या करेंगे, इसके ऊपर हम इस तरीके से दबा देंगे तो ये अच्छे से सील भी हो जाएगा, साथ में एक डिज़ाइन भी पड़ जाएगा। तो आप देख सकती हैं मैंने किनारे से अच्छे से डिज़ाइन लगा दिया है। अब जो हमने डिज़ाइन लगाया है सेम उसी के बीच में थोड़ी थोड़ी दूर पे चाकू से हमें कटिंग कर देनी है। तो आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से बना रही हूँ। तो आप इसी तरीके से आसानी से बना सकती हैं। आपका कोई भी स्पेशल गेस्ट हो उनको आप बना के खिला सकती हैं, या होली का समय आ रहा है आप उस समय भी इसको बना सकती हैं। ये एक तरह का Gujiya है, ये आटे और गुड़ की Gujiya है। जो हमारी दादी नानी थी इसी तरीके से वो Gujiya बनाती थी, बस फ़र्क है कि थोड़ा सा डिज़ाइन हमने चेंज कर दिया है। तो आप देख सकती हैं मैंने कितने अच्छे से इसका डिज़ाइन बना दिया है, जो कि हर कोई आसानी से बना सकता है, एक छोटा बच्चा भी इसको आसानी से बना सकता है। तो आप देख सकती हैं कितना खूबसूरत लग रहा है देखने में। तो इसी तरीके से जितनी भी हमारी लोइयाँ हैं, जितनी भी पूड़ियाँ हैं, उनको हम बना लेंगे। बहुत ही आसान है। अगर आप चाहें ये डिज़ाइन आपसे नहीं बनता है तो आप जो Gujiya भरने वाली मशीन होती है उसी से जैसे Gujiya बनाते हैं वैसे भी बना सकती हैं। लेकिन इस तरीके से जब आप बनाएंगी तो बहुत ही खूबसूरत लगेगा देखने में और बहुत ही ट्रेडिशनल लगेगा, बिल्कुल एकदम यूनिक और नया लगेगा। तो आप देख सकती हैं मैंने सारे गुजियों को इसी तरीके से भर लिया है। तो आप देखिए कितने सारे मैंने बनाया है, देखने में बहुत ही ट्रेडिशनल लग रहा है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। इसके आगे आपकी जो खोए वाली Gujiya है वो भी फेल होती है। इधर हमने कढ़ाई में तेल रख लिया है, तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसको हम मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई करेंगे। दो से तीन मिनट हमें लगेंगे इसको फ्राई करने में। अच्छे से इसको फ्राई करना है। बीच में आप एक दो मिनट के लिए आँच को बिल्कुल लो पर भी करके इसको छोड़ दीजिए, ताकि जो हमारा गेहूं का Gujiya है वो बिल्कुल अच्छे से खस्ता हो जाए। क्योंकि ये gehun ke Aate से बना है तो इसको खस्ता होने में थोड़ा टाइम लगेगा। अगर हम मैदे से बनाते यही रेसिपी तो बहुत जल्दी वो खस्ता हो जाता, भले हम उसको हाई फ्लेम पे तलते। लेकिन जब इसको हम थोड़ा सा लो फ्लेम पे कर देंगे दो मिनट के लिए तो बहुत ही अच्छे से ये तल जाएगा। आप दो मिनट के लिए इसको मीडियम फ्लेम पे रखिए और दो मिनट के लिए इसको लो फ्लेम पे। तो जब ये अच्छे से सुनहरा हो जाए तो इसको निकाल लीजिए और आपकी जो है Gujiya बिल्कुल अच्छे से तैयार हो जाएगी। ये बहुत ही हेल्दी होती है क्योंकि ये आटे और गुड़ से बनी है, तो जिनको भी शुगर खाने से मनाही है या शुगर खाने से प्रॉब्लम होती है, वो ये Gujiya बनाकर खा सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं। तो ऐसे ही हमने सारे गुजिये को तल करके निकाल लिया है। तो आप देख सकती हैं हमने कितनी सारी Gujiya बनाई है और बहुत ही स्वादिष्ट है, बहुत ही देखने में प्यारी लग रही है, बिल्कुल unikecipe है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को like subscribe ज़रूर कर देना और कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताना। तो ये देखिए कितना ज़्यादा ये क्रिस्पी बना है, बहुत ही ज़्यादा खस्ता है, जैसे हम मैदे की जो है Gujiya बनाते हैं सेम उसी तरीके से है। तो आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।